Alright, welcome back everyone, welcome back to our YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं ICC women's cricket world cup का मैच नंबर 19 जो कि होने वाला है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड वुमेन्स के बीच में। मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट है because जो है दोनों ही टीम्स काफ़ी कंटेंशन में है। खास करके न्यूजीलैंड के लिए ये मैच काफ़ी सारे डोर्स ओपन करता है सेमीफाइनल के लिए और प्लेऑफ्स के लिए। और अगर इस मैच को वो विन करते हैं तो मे बी इंडिया से बेहतर रैंक अपनी जो है यहाँ पे कर सकते हैं। और अगर रन रेट के साथ विन करते हैं तो डेफिनेटली जो है यहाँ पे वो क्वालिफाई भी करेंगे। तो ये चीज़ें हैं, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है और पाकिस्तान के लिए कुछ लाज रखने वाली बात है। और I think ये पहली बार ऐसा हो रहा होगा, मैं आउटराइट जो है यहाँ पे पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा हूँ because India qualify करेगा अगर पाकिस्तान क्लियरली इस मैच को विन कर जाता है तो। बस मैं इंडिया की वजह से जो है यहाँ पे इनको सपोर्ट कर रहा हूँ, बाकी तो मेरे को नहीं लग रहा कि इस मैच में ये लोग के विन करने के हल्के से भी चांसेस है। न्यूजीलैंड इस मैच में मेरे को लग रहा है काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है। वैसे हेड टू हेड के रिकॉर्ड्स कुछ अलग कहते हैं, क्या है कहानी, सारी चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा देखना है, बिना स्किप करे देखना है। और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना है। और आप लोगों के लिए स्पेशली गिव अवे रखा गया है और हमेशा हर वीडियो में आपको गिव अवे देखने को मिलता है। तो गिव अवे होता है बेस्ट कमेंट का, तो आपको उसको पार्टिसिपेट कैसे करना है, पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, then उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करना है और जाके कमेंट सेक्शन में आप जो है अपना कमेंट छोड़ सकते हैं। जो भी आपको कमेंट छोड़ना है आप वहाँ पे कमेंट अपना कर सकते हैं। और इसका जो रिजल्ट निकलेगा वो नेक्स्ट डे निकलता है, मैच के अगले दिन निकलता है, यानी नेक्स्ट मैच से पहले। तो वो आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पे। विनर अगर आप, आप होते हो, विन कर जाते हो तो आपको वहीं पे पता चलेगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ये कंपलसरी है क्योंकि आपको वहीं पे पता चलेगा। तो बेसिकली टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में पहले ही मिल जाएगा टॉप पे, तो वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। तो ये चीज़ें कर लेनी है, मैंने आपको बता दिया। चलिए अभी आगे बढ़ता है, वेन्यू रिकॉर्ड्स को देखते हैं। सात मैचेस खेले गए हैं अभी तक ओवरऑल वेन्यू पे। तीन बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं, चार बैटिंग सेकंड ने जीते हैं। बैटिंग सेकंड करने वाली टीम्स थोड़ा बेहतर परफॉर्म कर रही हैं, ये ऊपर ऊपर से आपको यही लग रहा है। अभी आगे चलते हैं, कुछ मैचेस में क्या हुआ है इनको डीपली हम जो है यहाँ पे अनपैक करते हैं, तब आपको पता चलेगा। बारह अक्टूबर को मैच हुआ था, बांग्लादेश ने एक सौ छह बनाया था और यहाँ पे जो है साउथ अफ्रीका ने इसको चेस कर लिया अठारह ओवर में। ये बीस ओवर है, ध्यान रखने, जीरो यहाँ पे लगना भूल गया, मतलब छूट गया है। तो ये चीज़ें हैं। यहाँ पे चेजिंग साइड ने मैच को विन किया है और पेसर्स और स्पिनर्स के बीच में I think spinners यहाँ पे थोड़ा बहुत आगे हैं, लेकिन ओवरऑल विकेट्स बहुत कम गए हैं। और अगर ग्यारह अक्टूबर वाला जो मैच है पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया वाला, इसमें देखते हो तो 82 का स्कोर था, ऑल आउट हो गई पहला इनिंग वाली टीम 83। ऑस्ट्रेलिया ने आसानी से चेस किया और मैच को विन किया। स्पिनर्स ने काफ़ी अच्छा काम इस मैच में करते हुए आपको देखने को मिला है। और जॉर्जिया वेरहैम हो गई या जो यहाँ पे दूसरे प्लेयर्स हैं, तो स्पिनर्स जो है यहाँ पे खास करके ऑस्ट्रेलिया के, उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। एश गार्डनर।
इंडिया वुमेन्स ने बनाए थे 172 और श्रीलंका वुमेन 90 पे ऑल आउट हो गई थी। सेकंड इनिंग वाली टीम थोड़ा यहाँ पे स्ट्रगल कर रही है बिकॉज जो स्कोर है वो काफ़ी बड़ा बना है, अच्छा स्कोर बना है, उसी वजह से स्ट्रगल भी किया है। और स्पिनर और पेसर्स का बराबर यहाँ पे इक्वेशन देखने को मिलेगा। 9 अक्टूबर को मैच हुआ था, साउथ अफ्रीका ने एक बनाया, अगेन चेजिंग साइड ने यहाँ पे स्ट्रगल किया, 86 पे ऑल आउट हो गई। स्कॉटलैंड है लेकिन स्टिल जो भी है टीम तो चेजिंग साइड ने स्ट्रगल किया है। स्पिनर्स थोड़ा यहाँ पे भी आगे दिख रहे हैं। स्पिनर्स तो वैसे चारों ही मैचेस में ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस है, तो आई थिंक मैं बोलूँगा स्पिनर्स आपके लिए क्रूशल बनेंगे। मैं हमेशा वुमेन्स क्रिकेट में बोलता भी हूँ कि आपके लिए स्पिनर्स इंपॉर्टेंट बनते हैं क्योंकि वो क्रूशल ओवर्स डालते हैं यार, पावर प्ले में डालते हैं, डेथ में डालते हैं। ये आपको मेंस क्रिकेट में नहीं देखने को मिलता, लेकिन वुमेन्स क्रिकेट में काफ़ी फ्रीक्वेंटली चीज़ें होती है और डेथ की जो जिम्मेदारी होती है वो लगभग लगभग कोई अच्छे स्पिनर्स को ही दी जाती है। तो ये चीज़ें हमेशा देखने को मिले। इसकी रीजंस भी मैंने काफ़ी बार समझाए हैं क्यों होता है ऐसा, ठीक है। एक पावर हिटिंग वाला मामला होता है तो इसी वजह से उनको दिया जाता है। बाकी देखो यहाँ पे अगर मैं एक चीज़ जो यहाँ से मैं कंक्लूजन निकाल पा रहा हूँ तो वही है कि भाई अगर कोई टीम बैटिंग फर्स्ट करती है और 150 प्लस का टोटल बना पाती है तो फिर जो है यहाँ पे डिफेंड करना भी आसान है, डिफेंड किया जा सकता है। इवन वो टीम कोई भी हो, जो इंडिया वर्सेस श्रीलंका वाला जो आपके देख सकते हो फाइनल जो हुआ था एशिया कप का, वो यही था और वहाँ पे श्रीलंका ने क्या परफॉर्मेंस दिया था और यहाँ पे जो इंडिया ने क्या प्रेशर डाल के उनको जो है पे ऑल आउट किया है, तो ये चीज़ें आप देख सकते हो। ऐसा नहीं है कि कोई भी टीम अगर स्ट्रांग है तो वो चीज़ नहीं कर पाएगी, कर नहीं कर सकती है, क्योंकि अगर अगर टोटल पहला इनिंग में बन सकता है 150 प्लस का, तो टोटल करना, चेस करना इस वेन्यू पे थोड़ा चेस करते समय आ, मुश्किल नज़र आ रहा है। अगर स्पिनर्स की बात करें तो मैं बोला दोनों इनिंग में वो क्रूशल होने वाले हैं, और क्योंकि मैं हमेशा बोलता भी हूँ स्पिनर्स इंपॉर्टेंट होते हैं। रीज़न एक ही है, वो डेथ में डालते हैं, पावर प्ले में डालते हैं, बस इसी वजह से उनको विकेट ज़्यादा मिलते हैं। मेंस क्रिकेट में पेसर्स करते हैं इसलिए उनको ज़्यादा विकेट मिल जाते हैं, और अगर विकेट हेल्प करती है तभी जो स्पिनर्स जो है गेम में आता है मेंस क्रिकेट में। लेकिन वुमेन्स क्रिकेट में ऐसा नहीं है, पाटा विकेट पे भी आपको स्पिनर्स जो है काफ़ी अच्छे विकेट निकालते देखने को मिल जाते हैं। और पाकिस्तान के भी प्लेइंग इलेवन को देख लेते हैं। मुनीबा अली ओपन करेंगी सिद्रा अमीन के साथ। दोनों की फॉर्म आई थिंक कंसर्न्ड है, आ, कोई भी खास अच्छी फॉर्म नहीं है। इवन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ किसी भी बैटर की फॉर्म उतनी अच्छी नहीं है। इक्का दुक्का प्लेयर है जिन्होंने बीच में परफॉर्मेंस अच्छा दिया है, बाकी उसके अलावा ओवरऑल अगर आप पूरे जो यहाँ पे बैटिंग स्क्वाड को देखते हो, बैटिंग जो यहाँ पे सेक्शन है उसको देखते हो, तो मेरे को नहीं लग रहा कोई भी खास फॉर्म में है। किसी ने बीच बीच में वहाँ यहाँ जहाँ तहाँ परफॉर्मेंस दिया है पैचेस में, बाकी कोई भी कंसिस्टेंट नहीं है। निदादार इनके सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस और वेटरन प्लेयर, वो अभी जो है फॉर्म से स्ट्रगल कर रही हैं, उनके भी 28-30 से ज़्यादा स्कोर नहीं देखने को मिले हैं। उमैमा सोहेल पहला इनिंग में थोड़ा उन्होंने बॉलिंग बेहतर की थी, उसके बाद वाले मैच में एक विकेट और लास्ट मैच में बिल्कुल ज़ीरो। वो, वो तो ओवर ज़्यादा नहीं मिले, वो अलग बात है, लेकिन स्टिल जो यहाँ पे खाता नहीं खुल पाया लास्ट मैच में बॉलिंग से। और बैटिंग से भी उतने ज़्यादा मेरे को फॉर्म में नज़र नहीं आई है। ऑल्दो इन्होंने प्रैक्टिस मैचेस में अच्छा परफॉर्म किया था उस टाइम पे, तो आई थिंक वो वाली फॉर्म कैरी कर रही हूँ अभी भी, मैं भी क्या पता।
तो उस बेसिस पे बस टीम में ऐड कर लो, स्मॉल लीग्स के लिए सेफ बनेंगी, ले लेना। सीवीसी मत बनाना, अभी भी बोल रहा हूँ सीवीसी बनाने लायक मेरे को ये प्लेयर नहीं नजर आ रही। हाँ, एक मैच का जो परफॉर्मेंस दो विकेट और अठारह रन वाला है वो देख के बहुत सारे लोग इनको मे भी बना दें, लेकिन मैं बोल रहा हूँ आप ना बनाए तो बेहतर हो सकता है। इनसे बेहतर है आप सूफी डिवाइन को बना लें, वो इनसे एटलीस्ट कैलिबर वाइज अगर आप प्लेयर टू प्लेयर कंपैरिजन करते हो तो सूफी डिवाइन काफ़ी काफ़ी ज़्यादा आगे नजर आती हैं आपको ओमैमा सोहेल के। और Aliya Riaz more of a batter खेल रही हैं, अब इनको आप बैटर ही कंसिडर करो और एज ए फिनिशर कंसिडर करो। तो अगर आप इंडियन टीम में सजीवन सजना को ले सकते हो और अगर आप दीप्ति शर्मा को एज अ बैटर अगर अपनी टीम में पिक कर सकते हो, बैटर ऑलराउंडर के तौर पे नहीं बोल रहा हूँ, बाकी बैटर के तौर पे अगर आप उनको पिक कर सकते हो, और ऐसे कोई प्लेयर जो फिनिशर हैं और सिर्फ प्रॉपर बैटर हैं और वो ठीक ठाक प्लेयर हैं, तो उनको अगर आप पिक कर सकते हो तो फिर आप इनको पिक कर सकते हो। लेकिन अगर आप वहाँ पे सोचते हो कि छः नंबर तक बैटिंग आते आते बहुत कम गेंदें बचती हैं और ये मे बी बॉलिंग ना कराए, वैसे तो बॉलिंग नहीं कराती हैं तो फिर बॉलिंग नहीं कराती हैं, तो आप अगर वैसे सोच के इनको छोड़ते हो तो वो आपके लिए काफ़ी सही डिसीजन है और मैं भी इसी के साथ हूँ कि आप इनको छोड़ भी सकते हो, ठीक है। इरम जावेद ऑल्सो भाई बहुत ही नीचे खेल रही हैं तो आप इनको इग्नोर ही कर देना। जो आपके लिए क्रूशल बन सकते हैं अगर आप लेना ही चाहते हो कोई प्लेयर्स, तो मैं बोलूँगा सिद्रा अमीन ले लो भाई, काफ़ी अच्छी प्लेयर है, क्वालिटी मेरे को लगती है। अगर आप यहाँ पे मुनीबा अली और सिद्रा अमीन में से किसी एक को मेरे को पिक करने को बोलोगे, वैसे तो दोनों की form coming into this world cup अच्छी थी, लेकिन उससे जो यहाँ पे उसके बाद जब वर्ल्ड कप के प्रैक्टिस मैचेस से स्टार्ट हुआ है तो फॉर्म स्ट्रगल कर रहे हैं दोनों, तो मेरे को लग रहा है अब मैं यहाँ पे जाता हूँ एक्सपीरियंस के साथ, सिद्रा अमीन मेरी ऑप्टिमल चॉइस रहेंगी। अगर आप इन दोनों ओपनर्स में से किसी एक को मेरे को चूज करने को बोलोगे तो मैं सिद्रा अमीन के साथ जाऊँगा, मुनीबा अली में भी सेकेंडरी ऑप्शन मेरी रहने वाली है। निदादार सेकेंड ऑप्शन रहेंगी मेरी, मैं उनको पिक करूंगा, दोनों ओपनर्स में से एक ओपनर और वो भी मेरी सिद्रा अमीन मैंने बता दिया, और निदादार रहेंगी सेकंड ऑप्शन मेरी। एंड then उसके बाद ओमैमा सोहेल, because वो एक ऑलराउंडर वाला उनका एलिमेंट है तो इसलिए मैं उनको ले रहा हूँ। एंड उसके अलावा अगर नीचे जो बॉलर्स हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा अच्छे फॉर्म में कोई नहीं दिखा है, लेकिन एक है सादिया इकबाल, ये इनकी लास्ट 2023 से लेके अभी 2024 तक ये पूरा जो एक साल का जो इनका रहता है गैप टाइम फ्रेम, उसमें जो है सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल बॉलर ये साबित हुई है। गिवन द फैक्ट कि ये बॉलिंग भी ज़्यादा करवाती हैं, कंसिस्टेंसी भी रही है और इंजरी वगैरह के साथ भी इनका ज़्यादा कंसर्न नहीं रहता, तो इसीलिए ज़्यादा मैचेस खेले भी हैं, तो इसीलिए विकेट्स भी निकाले हो क्या पता, लेकिन ओवरऑल ये सबसे ज़्यादा सक्सेस बॉलर है, सक्सेसफुल बॉलर है, इसीलिए मैं इनको अपनी टीम में पिक करने वाला हूँ। तो ये तीन चार प्लेयर हैं जो मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। अगर आप कुछ और एडिशनल प्लेयर को मेरे को बोलते हो कि डेफिनेटली मेरे को पिक करना ही करना है, तो तूबा हसन में भी वो एक लास्ट ऑप्शन मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो आप पिक कर सकते हो अपनी टीम में। उसके अलावा कोई भी अदर मैं यहाँ पे बॉलर हो गई, बैटर हो गई, किन्हीं को भी मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये ऑन पेपर मेरे को स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आ रहे हैं बिल्कुल भी। हालांकि हेड टू हेड रिकॉर्ड इन्हीं के फेवर में है, यही इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिए हुए हैं, लेकिन मैं इस पर्टिकुलर वर्ल्ड कप में इनको स्ट्रॉन्गर साइड नहीं मान रहा हूँ। अब अगर बेंच की बात करें, फातिमा सना इंजर्ड हो गई थी, अभी कितनी फिटनेस इनकी है I don't know, मेरे को तो नहीं लग रहा है नहीं खेलने वाली, तो इसलिए मैं इनको यहाँ पे बाहर ही रखा हूँ।
गुल फेरोज़ा हो गई, यहाँ पे आलवी हो गई और रुबाब हो गई, ये फ़िलहाल के लिए बेंच पे ही रहेंगे और इनमें से कोई भी खेलने के चांसेस मेरे को बहुत कम नज़र आता है। लास्ट जो यहाँ पे मैच हुआ है उनमें जो ओवर्स रहे हैं वो ये रहे हैं। आप यहाँ पे इनके लास्ट मैच के ओवर्स देख लेना, ज़्यादा ओवर्स हुए नहीं थे तो इसीलिए आपको यहाँ पे ओवर्स भी इनके कम देखने को मिलेंगे। आई थिंक ग्यारह बारह ओवर के बाद इनका मैच खत्म हो गया था, ग्यारह ओवर आई थिंक हुआ था मैच, उसके बाद ये जो चेजिंग साइड ने मैच को विन कर लिया था, तो ये था, इसलिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ओवरऑल सादिया इकबाल ने तीन ओवर करे थे, जो ग्यारह ओवर हुए उसमें तीन उनके थे, तो पावर प्ले में वो सबसे ज़्यादा ओवर डाली थी। और यही चीज़ होता है पावर प्ले में ज़्यादा ओवर डालते हैं, लेकिन कभी कभी दो डालते हैं, कभी तीन डाल लेते हैं, बस इतना फ़र्क रहता है, दो डालते हैं या तीन डालते हैं। बाकी तीन डाले तो मे भी हो सकता है आपके लिए एक ओवर खाली चला जाए उनका, लेकिन एक से दो विकेट वो पावर प्ले में भी आपको निकाल के दे सकती हैं। अच्छी बॉलर है, ओपनर ओपनिंग बॉलर के तौर पे भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सक्सेस हासिल की है, इसीलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप उनको ले सकते हो। आगे अगर ओपनर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के अगेंस्ट में मैच है, तो फिर मैं बोल सकता हूँ कि आप मे भी इनको ना लो। लेकिन अगर एक जो है पे कैजुअल सी टीम है, एवरेज सी टीम है, जैसे न्यूजीलैंड है या श्रीलंका है, ऐसी कोई टीम है, तो फिर आप उनके अगेंस्ट में इनको पिक कर सकते हो। न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन को देख लेते हैं। सूजी बेट्स और जॉर्जिया प्लिमर ओपन करेंगी। जॉर्जिया प्लिमर का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। ये सरप्राइजिंग फैक्टर था मेरे लिए कि प्लिमर इतना अच्छे फॉर्म में दिख रही हैं। कुछ एक आधा सीरीज मैंने बीच में इनकी देखी थी तो वहाँ पे ये फॉर्म में उतने ज़्यादा अच्छे नहीं थी, लेकिन अभी जो है वर्ल्ड कप में खास करके जो तीन मैचेस खेले उनमें अच्छा किया है और प्रैक्टिस मैचेस वाला जो इनिंग है वो इनका नहीं है। आप ये चीज़ जो यहाँ पे आपको दो तीन चार मैचेस जो रिसेंट में दिख रहे हैं उनको देखने के बाद लगेगा ज़रूर कि आप अपनी टीम में रख लो। मैं भी बोल रहा हूँ आप रख लेना, स्मॉल लीग्स के लिए काफ़ी सेफ ऑप्शन बन रही है, आप इनको रख के ही चलो। सूजी बेट्स और प्लिमर में से अभी फॉर्म के बेसिस पे अगर मेरे को किसी को पिक करने को बोले मैं प्लिमर ही बोलूँगा और मोस्ट लाइकली बाकी सारे लोग भी इन्हीं को बोलेंगे, लेकिन सूजी बेट्स भी वो लोग ऐड करेंगे टीम में क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर है और उनको छोड़ने का रिस्क लेना बहुत बड़ा हो सकता है। तो आप उनको लेना चाहो तो ले सकते हो। मैं बोलूँगा स्मॉल लीग्स के लिए थोड़ा मैं मैं भी इनके साथ गैम्बल लूँगा क्योंकि एक बॉलर मैं पिक करना चाहता हूँ एक्स्ट्रा जो मेरे को लग रहा है ज़्यादा पॉइंट अक्यूमुलेट करके दे सकती हैं, तो मैं उनको लेने वाला हूँ। तो बस मेरा एक स्ट्रैटेजी रहता है हमेशा से, मैं पॉइंट्स के बेसिस पे प्लेयर्स को लेता हूँ। मेरे को नहीं लग रहा है कि सूजी बेट्स जो है तीस से ज़्यादा पॉइंट बना सकती हैं, मैं इसीलिए उनको छोड़ के जा रहा हूँ। इसीलिए मैं दूसरा कोई बॉलर लूँगा जो मेरे को पैंतीस चालीस पचास पॉइंट दे सकती हैं। पोटेंशियली अगर दो विकेट निकालते हैं तो साठ से ज़्यादा भी उनके पॉइंट्स बन सकते हैं। वैसे कोई प्लेयर होंगे तो मैं उनको लूँगा, मैं नीचे ऑप्शन आपको दे भी दूंगा, ठीक है। एमिलेकर है, सोफी डिवाइन है, ब्रूक हैलिडे है। हैलिडे की बात करें तो मैं बोलूँगा आप इनको पिक कर सकते हो ओनली इनके सिनेरियो जहां पे आप प्लिमर बेट्स दोनों छोड़ रहे हो तभी आप इनको पिक करना, और हैलिडे ले रहे हो तो एक चीज़ ध्यान रखना, दोनों ओपनर नहीं लेने। अगर एक ले रहे हो एक भी छोड़ रहे हो तब भी आपके लिए फिफ्टी परसेंट, मैं बोल रहा हूँ कि फिफ्टी परसेंट टीम्स हैं उनमें पिक करना अगर एक ओपनर ले रहे हो। अगर दोनों छोड़ रहे हो तो उस टीम में ज़रूर आप ब्रूक हैलिडे को ले ही लेना, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी कर लेती हैं और बॉलिंग भी इनकी काफ़ी सॉलिड है। रिसेंट मैच में दो विकेट भी निकाल के दिखाया हुआ है, तो हैलिडे आपके लिए एक ऑप्शन बन सकती हैं। और मैडी ग्रीन नीचे खेल रही हैं तो फिलहाल के लिए तो मैं इग्नोर करने वाला ऑप्शन बोलूंगा। इजी गेज ऑल्सो बहुत नीचे खेल रही हैं तो इनको भी इग्नोर कर सकते हो। अब बाकी बॉलिंग की बात करते हैं। ली कैस्परेक, लिया ताहुहू, रोजमेरी मेयर, ईडन कार्सन, चारों के चारों क्वालिटी प्लेयर्स और सभी के सभी मेरे को लगता है ऑन पेपर मेरे को काफ़ी इंप्रेसिव नज़र आ रहे हैं। इनमें से सबसे ज़्यादा जो क्रूशियल बनेंगे उनको मैं आपको बता देता हूँ, जिनको आपको पिक करना ही पड़ेगा, आप उनको छोड़ के नहीं जा सकते। लिया ताहुहू आगे ओपनर स्ट्रगल कर रहे हैं और नए गेंद के साथ ताहुहू बहुत गजब की बॉलिंग कराती हैं। ये और रोजमेरी मेयर दोनों ही प्लेयर आपकी टीम में होने ही चाहिए। और कैस्परेक की बात करें तो भाई ये ग-, मतलब इस पूरी टीम में से अगर मेरे को किसी एक पर्टिकुलर बॉलर, मतलब बॉलर को मेरे को पिक करना हो, मैं पर्सनली मेरी, मेरी पसंद की बात कर रहा हूँ, मैं किसी स्टैटिस्टिकल बेसिस पे मैं ओपिनियन अपना नहीं दे रहा, मैं बोल रहा हूँ मेरी पर्सनल बायस पे, मैं अगर किसी को पिक करूँ तो मैं ली कैस्परेक को पिक करूँगा, क्योंकि इनकी बॉलिंग मैंने बहुत ज़्यादा देखी है डोमेस्टिक लेवल पे, न्यूजीलैंड में, वहाँ पे जो होता है, के एफ सी तो टूर्नामेंट, तो उसमें मैंने देखा हुआ है, तो इसीलिए मेरे को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं क्योंकि इनकी बॉलिंग मैंने वहाँ पे देखी है। अब वो कैली मतलब जो क्वालिटी है वो बिल्कुल अलग है वहाँ वाली और यहाँ वाली, वर्ल्ड कप है तो डिफरेंस तो आएगा, लेकिन स्टिल मैं अपने एंड से मैं बोल रहा हूँ कि मैं ली कैस्परेक को लेने वाला हूँ। तो तीनों बॉलर मेरे हो गए। कार्सन बच जाते हैं तो मैं वही ऑप्शन दे रहा हूँ आपको, सूजी बेट्स आप ले, लेने चाहते हो तो उनको ले लेना आप, या ईडन कार्सन को ले लेना, इन दोनों में से आपको जो सही लगता है वो आप इनको पिक कर लेना। तो मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है, लिया ताहुहू, रोजमेरी मेयर ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को पिक करो पहले, देन उसके बाद आप कैस्परेक, कार्सन और सूजी बेट्स में से जो आपको दो लेने होंगे वो आप अपनी चॉइस कर सकते हो। जो इंपॉर्टेंट बन गए तो मैं आपको यहीं बता देता हूँ, प्लिमर हो गई, एमलेकर हो गई, डिवाइन हो गई, हैलिडे हो गई and Leigh Kasperek, Tahuhu and Rosemary Mair, Eden Carson, आठ प्लेयर मेरे यहाँ से बन जाता है। तीन चार प्लेयर मैंने आपको वहाँ से दिखा दिए, ग्यारह बारह प्लेयर का मैंने आपको इक्वेशन समझा दिया। बाकी जो प्लेयर अगर कोई दूसरा खेलता है, जैसे यहाँ पे आपको फ्रैन जोनस हो गई, जेस्कर हो गई, पेनफोल्ड हो गई, हैना रो हो गई, हैना रो अगर खेलती हैं तो ऑप्शन सीधा है रोजमेरी मेयर के जगह ही खेलेंगी मोस्ट लाइकली, तो आप देख लो दोनों में से जो भी खेल रहा है उनको आप पिक कर लेना। और बाकी पेनफोल्ड की बात करें, मेरे को नहीं लग रहा कि वो खेलने वाली हैं। एंड जेस्कर के भी देखा जाए तो लिया ताहुहू की जगह जगह बनती है, अभी फ़िलहाल ताहुहू काफ़ी अच्छा बॉलिंग करा रही हैं, तो बेंच पे कोई भी आने के चांसेस प्लेइंग इलेवन में डायरेक्टली कम नज़र आता है। लास्ट मैच में जो है ये ओवर्स थे इनके कुछ ये थे, आप इनके ओवर्स भी वगैरह देख सकते हो। यहाँ पे कार्सन की बात करें तो मिडल ओवर्स में करती हैं, बाकी तो इनके पावर प्ले में तीन ओवर आते हैं, तो कार्सन आपको पावर प्ले वाली बॉलर है, अगर आप उनको पिक करना चाहते हो तो पिक कर सकते हो। रोजमेरी मेयर आपको पावर प्ले में डालती दिखेंगी, तहुहू जो है आपको डेथ और पावर प्ले में डालती दिखेंगी, लेकिन तहुहू का जो लास्ट मैच का जो स्पेल है वो बिल्कुल अजीब अजीब सा स्पेल था, सिर्फ दो ओवर डाले और वो भी जो है एक पावर प्ले में आया और एक बीच में ओवर्स आया था, बाकी बीच में कहीं मतलब दूसरा कहीं पे बॉलिंग नहीं करवाई। कैस्पर एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेथ में दो ओवर डाल रही हैं और पावर प्ले के तुरंत बाद ये इंट्रोड्यूस होता है, इनका इंट्रोडक्शन होता है। और अमिलेकर ऑल्सो ये भी आपको डेथ में एक या दो ओवर डालते दिखेंगी और इनका भी मिडल ओवर में ज़्यादा ओवर्स आते हैं। जो तो यहाँ से जो लास्ट मैच के बेसिस पे, सिर्फ लास्ट मैच, अगर उनके पहले जो दो मैचेस हुए इंडिया के अगेंस्ट में जो मैच हुआ है उसको भी अगर आप देखते हो तो तहुहू आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नजर आएंगे। तहुहू उस मैच में खास करके इंडिया वाले मैच में भाई इन्होंने आग उगलने वाली बॉलिंग करवाई थी और वैसा अगर कुछ पाकिस्तान के अगेंस्ट में इनका स्पेल आता है तो फिर भाई इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा मामला ख़राब हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही मैच में तहुहू ने उनके लिए रोड़ा डाला होगा, जो कि ऑलरेडी एक बार हो चुका है। हम होप करते हैं कि इस बार हमारे पड़ोसी थोड़ा बेहतर परफॉर्म करें, वो कुछ अपने हिस्से में अच्छा विन लेके आए और अल्टीमेटली इंडिया जो है क्वालिफाई कर जाए और सेमीफाइनल में। भाई वैसे तो ये होना नहीं चाहिए, लेकिन स्टिल अब जो सिचुएशन है उसको हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और बेस्ट होप के सिनेरियो यही रहेगा कि पड़ोसी विन कर जाए और हम जो है क्वालिफाई करके आगे निकल जाए। हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो 44 मैचेस खेले गए, पाकिस्तान ने 23 जीते हैं, न्यूजीलैंड ने 19 जीते हैं। तो यहाँ पे स्टेटिस्टिकल बेसिस पे थोड़ा जो है ये बेहतर नज़र आ रहा है। बस यही एक चीज़ है कि वो कहते हैं ना कि आ, हल्की सी आशा की किरण नज़र आ रही है। उसके अलावा फॉर्म के बेसिस पे तो मेरे को नहीं लग रहा कतई जो यहाँ पे ये उनको पछाड़ पाएंगे। वैसे रिसेंट जो सीरीज़ इनका हुआ है 2023 में आ, आपको देखने को मिलेगा नेपी जो न्यूजीलैंड वाले टूर हुआ था, पाकिस्तान वुमेन ने टूर किया था, उन तीनों मैचेस का स्कोर कार्ड दिख रहा है। डीएल मेथड लग गया और उसके चक्कर में पाकिस्तान ने इस मैच को विन किया, वरना देखो और भी कितने पांच ओवर बचते थे और उनमें अगर पूरे ओवर खेल जाती न्यूजीलैंड तो आपको दिखेगा कि आराम से वो लोग चेस कर सकते थे, लेकिन स्टिल जो भी है डीएल मेथड के चलते सही, लेकिन उन्होंने विन किया है। और अगर वैसे ही कुछ इस बार हो जाता है तब तो ठीक ही है। सिदरा अमीन ने उस मैच में भी 43 वाला स्कोर दिया है, मैं यहाँ पे आपको मार्कर के साथ ही दिखा देता हूँ। निदा दार ने वहाँ पे बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस दिया हुआ है, सॉरी जो यहाँ पे बैटिंग से परफॉर्मेंस दिया है। और फातिमा सना का आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा बैटिंग से परफॉर्मेंस सिर्फ, और एंड सादिया इकबाल और जो है नाशरा संधू के विकेट्स हैं एक एक। एंड बैटिंग से सूजी बेट्स जो मैं बोला ओपनर हैं, रिस्क लेने के मेरे को आज लग रहा है कि इनके ऊपर बनता है तो मैं उनको बोल रहा हूँ। बाकी वो 51 लास्ट मैच में स्कोर कर चुकी हैं। एंड जो है अमलेकर का 35 है। एंड ईडन कार्सन और जो है अमलेकर इनके विकेट्स हैं। ईडन कार्सन काफ़ी क्रूशल बॉलर बनेंगी वैसे तो, तो आप ज़रूर इनको रिस्क मत लो। मैं इसलिए बेट्स की जगह उनको मैं अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ। कैस्पर एक आप छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, लेकिन मैं मेरा पर्सनल बायस है इसलिए मैं उनको पिक कर रहा हूँ। बाकी कोई ऐसा खासियत नहीं है कि भाई हर जगह उन्होंने परफॉर्मेंस किया हो या रिकॉर्ड्स उनके बहुत अच्छे हो, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा पर्सनल बायस है, अगर आप उसको नहीं मानते तो फिर आप छोड़ सकते हो, आप इंडिपेंडेंट हो अपनी टीम में चेंजेस करने के लिए।
और ये है 2023 का एक और मैच, डुनेडिन के दो मैचेस हैं, दोनों को ही देख लेना। इनमें पाकिस्तान वुमेन ने मैच को विन किया है और इन मैच में भी मुनीबा अली का आपको स्कोर देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, लेकिन स्टिल थोड़ा बहुत तो एनकरेजमेंट आ रहा है कि वो उनको आप ले सकते हो। लेकिन सिद्रा अमीन, मैं बोलूँगा मेरा पर्सनल चॉइस इस मैच में सिद्रा अमीन के साथ रहेगा। रीज़न एक ही है, एक्सपीरियंस, बिल्कुल सीधा डायरेक्टली बोल रहा हूँ, एक्सपीरियंस मैटर करता है और ख़ास करके आईसीसी टूर्नामेंट में मेरे को नहीं लग रहा कि एक्सपीरियंस से बेहतर कोई साथी हो सकता है। फॉर्म तो वैसे दोनों का जूझ रहा है, तो आप देख लो, बाकी आपको जो सही लगता है उसको आपको पिक करना है, ठीक है। मैचअप्स बहुत ज़्यादा नहीं है, जो गिने चुने मैचअप्स थे वो आपके सामने मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं, देख लेना। अभी टीम की बात करें, फिलहाल मैं ये टीम लेके चल रहा हूँ। सूजी बेट्स प्लिमर को लिया हुआ है। मैं ये चीज़ आपको मैं ड्राफ्ट में बता दिया था ना कि ड्राफ्ट टीम में मैं ये कुछ चीज़ें करने वाला हूँ। कैस्पर मैंने वाइस कैप्टन किया है, अमिलेकर कैप्टन किया है। अब मैं कैस्पर को वाइस कैप्टन कर रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल चॉइस है। अगर आप डिवाइन बनाना चाहते हो तो डिवाइन वाइस कैप्टन बना सकते हो और प्लिमर या जो है आप रोजमेरी मेयर के साथ भी वाइस कैप्टन जाना चाहो तो ये जा सकते हो, आपके पास ये चॉइस रहेगा। यहाँ मैंने तहुहू को मिस किया है, तहुहू बिकॉज रिसेंट मैच का उनका बस स्पेल देख के मेरे को लग रहा है थोड़ा बहुत ना उन्नीस बीस। आप सूजी बेट्स की जगह सीधा सीधा मैं बोल रहा हूँ, मैं पिक करने वाला हूँ। इवन मैं जो ये टीम लगाया हूँ इसके बाद भी मैंने कुछ चेंजेस किए हैं अपनी टीम में, उसमें मैंने तहुहू को अपनी टीम में रखा है सूजी बेट्स की जगह, तो ये मैं चेंज करने वाला हूँ, ये मैं ऑलरेडी बता दिया हूँ। ये मेरा उस वाले चेंज से पहले वाला स्क्रीनशॉट है तो वो लगाया हुआ है, बाकी देख लेना। मैं यहाँ पे बेट्स की जगह तहुहू ले सकता हूँ। और ये मेरी टीम है फिलहाल के लिए। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम पे, वो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहीं पे आपको टीम मिलने वाली है। और आपको गिव अवे का रिजल्ट भी वहीं पे मिलेगा। गिव अवे ज्वाइन कैसे करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट छोड़ देना है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल सब्सक्राइब आप जरूर कर लेना। दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ।